तक मार्को यानसन का पांचवा ओवर कोई विकेट नहीं लिया, उन्होंने इकतीस रन दिए, लेकिन कगिसो रबाडा ने छह ओवर में इकतालीस रन ज़रूर दिए, लेकिन उन्होंने विकेट लिया है। सो I think Rabada को जी
Monu खत्म हो चुका है, ऑस्ट्रेलिया ने मुकाबला तीन विकेट से जीत लिया है। तो World Cup 2023 का जो फाइनल है वो भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में 19 नवंबर रविवार को मुकाबला खेला जाएगा।
बिल्कुल
ऑस्ट्रेलिया ने साउथ अफ्रीका को 48वें ओवर में बेहद ही रोमांचक मुकाबले में तीन विकेट से हरा दिया है और अब 2003 रिपीट होने वाला है।
बिल्कुल 2003 रिपीट होने वाला। और पैट कमिंस देखिए कैप्टन ने वो चौका लगाकर मैच जिताया है और यहाँ से साउथ अफ्रीका एक बार फिर से बाहर हो गया है। वही कहानी नहीं, वो इतिहास बदल पाए और ऑस्ट्रेलिया ने कमाल का परफॉर्मेंस देते हुए 213 रनों को तीन विकेट शेष रहते ये मैच जीत लिया है। और ऑस्ट्रेलिया एक बार फिर से फाइनल में अखिल, और यहाँ से ऑस्ट्रेलिया का सेलिब्रेशन देखिए आप, कमाल का है। अब 212 रनों को 200, हालाँकि 15 रन बनाए उन्होंने, लेकिन सैंतालीस ओवर में जाकर ये मैच जीते हैं, सैंतालीस दशमलव दो ओवर में।
मैच जीत लिया।
और पैट कमिंस की खुशी देखिए आप चेहरे पर, मजा आ गया यार मैच देख के, क्योंकि अच्छा एक्साइटिंग कॉन्टेस्ट था, लो स्कोरिंग गेम था। और इस मैच में और साउथ अफ्रीका ने एक बार फिर से वो जो तुरुप के इक्के थे, जो फ्रंटलाइन गेंदबाज थे, उनको नहीं लेकर आए अटैक पर, बार बार पार्ट टाइमर के पास चलते गए और नतीजा ये रहा कि ऑस्ट्रेलिया तीन विकेट से मुकाबला जीत गया है। अखिल हम्म बिल्कुल।
मोनू अब मजा आएगा इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया, क्योंकि जब से इंडिया ने सेमीफाइनल जीता है हर जगह बस यही बात हो रही है, बदला लेना है 2003 का।
हम्म
ऑस्ट्रेलिया के साथ अब मुकाबला होने वाला है फाइनल का।
हम्म
5 अक्टूबर को वर्ल्ड कप शुरू हुआ था और अब दूसरा सेमीफाइनल का विजेता हमारे सामने है। ऑस्ट्रेलिया ने बहुत ही करीबी मुकाबले में साउथ अफ्रीका को तीन विकेट से हरा दिया है और अफ्रीका एक बार फिर से उनके ऊपर ठप्पा लग गया है चोकर्स का। क्विंटन डिकॉक पूरे वर्ल्ड कप में तूफान मचाया, एडन मार्करम दो शतक लगाए, वान डर डूसेन उनके बल्ले से दो शतक आए, रबाडा ने विकेट लिए, तेरह चौदह विकेट उनके खाते में आए, येंसन ने सत्रह विकेट लिए, लेकिन अब कहानी खत्म।
कहानी खत्म। लेकिन एक ऐसी अनलकी टीम जो नौ बार वर्ल्ड कप खेली और पांच बार सेमीफाइनल में पहुंची, लेकिन कभी नहीं पहुंची फाइनल में, एक बार भी नहीं पहुंची ये टीम। आज बड़ी उम्मीदें थी कि ये पांचवा सेमीफाइनल खेल रही थी और हो सकता था कि आज ये पहुंच जाए, लेकिन फिर वो सपना सपना ही रह गया अखिल।
पांच
और हालांकि इस टीम के बारे में थोड़ा सा हम बात करें तो साउथ अफ्रीका की टीम देखिए पहली बार उन्नीस सौ बानवे में आई थी ये टीम खेलने के लिए और 2023 के दूसरे सेमीफाइनल में आज हारी है। उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार सात, दो हज़ार पंद्रह वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में जगह बनाई थी। और उन्नीस सौ बानवे की अगर हम बात करें तो साउथ अफ्रीका टीम पहली बार आईसीसी टूर्नामेंट में उतरी थी, उसने शानदार परफॉर्मेंस दिया था और सबको चौंकाया था।
ठीक उतरी थी,
लेकिन सेमीफाइनल में पाकिस्तान के युवा बल्लेबाज इंजमामुल हक ने वो यादगार पारी खेलकर साउथ अफ्रीका से जीत छीन ली थी।
उन्नीस रन से इंग्लैंड वो मैच जीता था
बिल्कुल, और बाद में पाकिस्तान ने वो खिताब जीता था वैसे उन्नीस सौ बानवे में, और उन्नीस सौ निन्यानवे में वो मैच जिसकी आप बात कर रहे थे।
बानवे में। मैच टाई हो गया था, लेकिन पॉइंट्स टेबल में ऑस्ट्रेलिया आगे था तो उनको फाइनल का टिकट मिला था।
बिल्कुल।
उसके बाद 2007 की बात आती है जहां पे ऑस्ट्रेलिया का सामना साउथ अफ्रीका से हुआ, सेम अपोजिशन, लेकिन इस बार भी ऑस्ट्रेलिया ने एक ना चलने दी अफ्रीकी टीम की और सात विकेट से मुकाबला जीता।
हम्म हम्म
2015 ये एक और बड़ा दिलचस्प मुकाबला था।
उससे पहले इनफैक्ट 2007 भी था अखिल, अगर आपको याद हो, एक सौ उनचास जी 2015 का था जी हम्म बिल्कुल।
मैंने 2007 की ही बात की है मोनू, जहां पे ऑस्ट्रेलिया नहीं सात विकेट से ऑस्ट्रेलिया जीता। 2015 में आए जहां पे न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका का सेमीफाइनल हुआ और वहां पे भी एक रोमांचक मुकाबले में आखिरी ओवर में न्यूजीलैंड ने साउथ अफ्रीका को चार विकेट से हराया था।
हम्म हराया था और उस समय जो चेहरे थे वो रोते हुए दिखाई दिए थे, उसमें चाहे एबी डिविलियर्स हो, डेल स्टेन्स हो, वो मैच भी बड़ा दिलचस्प हुआ था। लेकिन पहली दो गेंदों पे एक एक रन आए थे डेनियल लूटर, उस समय बैट, बैटिंग कर रहे, चौका लगाया था उन्होंने। लेकिन आज फिर ये साउथ अफ्रीका की टीम चौक कर गई।
मोनू तारीफ तारीफ करनी पड़ेगी ऑस्ट्रेलिया टीम की।
जी
इंडिया ने हराया छह विकेट से, अफ्रीका ने हराया 134 रन से।
हम्म
उसके बाद तो लगातार मैच जीते, लगातार सात मैच जीते और अब सेमीफाइनल मिला के लगातार आठ मैच ऑस्ट्रेलिया जीत चुका है।
लगातार जी हम्म
इंडिया लगातार दस मैच जीतकर फाइनल खेल रहा है, ऑस्ट्रेलिया लगातार आठ मैच खेलकर फाइनल खेलने वाला है, तो बड़ा मजा आएगा अहमदाबाद में जब इंडिया से भिड़ेगी ऑस्ट्रेलियाई टीम।
बिल्कुल इंडिया से बढ़ेगी ऑस्ट्रेलिया की टीम और सबको मन में वही सवाल, क्या 2003 का बदला लिया जाएगा, क्योंकि 2003 में <laughs> ऑस्ट्रेलिया ने हमें हराया था और फिर 2015 के सेमीफाइनल में इंडिया ऑस्ट्रेलिया के हाथों हार गई थी। हालांकि वो 328 समथिंग कुछ बनाने थे, 329, लेकिन टीम इंडिया उसमें एम एस धोनी कैप्टन थे टीम के, फिर वही सेकंड इनिंग में इंडिया चेज नहीं कर पाया था स्कोर।
टीम
लेकिन आज अब एक अच्छा मौका है, सुनहरा मौका है, क्योंकि टीम इंडिया की कमान जो है रोहित शर्मा के हाथों में और रोहित शर्मा बड़े लकी कैप्टन हैं, तो यानी कि कैप्टन जब लकी तो जीत पक्की। अखिल
कैप्टन लकी जीत पक्की, तो इस बार भी वही पक्की तो सब कुछ है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया थोड़ा डराता है।
हम्म जी हाँ हम्म हम्म
ऑस्ट्रेलिया जब भी सामने होता है ना थोड़ा डर लगता है। आ, लीग मैच जो था ना, इंडिया को 200 बनाने थे, लेकिन दो पर सात तीन थे।
हम्म
इंडिया ने मैच सात विकेट से जीता था, छह विकेट से, लेकिन आप ये भी ध्यान रखें दो पर तीन भी था एक समय स्कोर।
जी हम्म दो पर तीन था। लेकिन इस मैच की अगर हम थोड़ी सी आपको बताएं जो इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं, आपको बता दें कि इस मैच में कोलकाता के ईडन गार्डन्स मैदान पर यह मुकाबला खेला गया। इस मैच में टेम्बा बावुमा जो कि साउथ अफ्रीका कैप्टन है, उन्होंने टॉस जीता और उसके बाद पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, क्योंकि आप सब जानते हैं कि चेज करने में उतनी अच्छी टीम ये नहीं है। तो जब पहले बैटिंग की तो 24 रनों के अंदर, जी हाँ 24 रन के अंदर अपने टॉप ऑर्डर को आउट कर लिया था ऑस्ट्रेलिया ने, यानी कि पूरी तरीके से डोमिनेंस किया ऑस्ट्रेलिया ने। देखिए चाहे मिचेल स्टार्क हो या पैट कमिंस हो, जॉश हैजलवुड ने बड़ा अच्छा स्पेल डाला और 24 रन पर चार विकेट गिरने के बाद साउथ अफ्रीका की टीम पूरी तरीके से बैकफुट पर थी। 44 रन हुआ था स्कोर, चार विकेट गिर चुके थे, लेकिन बारिश आई और उसके बाद फिर एक और रनों की बारिश आई, वो डेविड मिलर के बल्ले से आई, क्योंकि दूसरी एंड से कोई उनको साथ नहीं मिला और डेविड मिलर की इस पारी के बदौलत टीम इंडिया का स्कोर जो है 212 रन पर पहुंच गया था। 213 का टारगेट था। ऑस्ट्रेलिया ने बड़ा गजब का स्टार्ट किया और उसमें तारीफ बनती डेविड वार्नर की और ट्रेविस हेड की।
ट्रेविस हेड,
उन्होंने 60 रन बनाए और उनके इस 60 रनों की बदौलत जब आगाज उतना अच्छा हो तो फिर अंजाम वैसे उतना अच्छा हुआ नहीं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम भी एक समय पैनिक कर गई थी और ऑस्ट्रेलिया के विकेट जब गिरने लगे तो फिर उसमें मिचेल मार्श भी बिना खाता खोले आउट हुए। स्टीव स्मिथ सिर्फ तीस रन बना सके, मानस लाबुशेन ने अठारह बना सके और ग्लेन मैक्सवेल का जब विकेट गिरा तो मुकाबले में रोमांच आ गया था।
मैक्सवेल एक
वहां से लगने लग गया था कि शायद हो सकता है साउथ अफ्रीका कम बैक कर गया है इस मैच में।
एक सौ चौहत्तर पर छठा विकेट गिरा था स्मिथ का।
जी
इसके बाद जॉश इंग्लिश पूरे वर्ल्ड कप में फेल रहे हैं, उम्मीद करता हूं इंडिया के अगेंस्ट भी फेल ही रहे हैं, लेकिन एक पर सात।
जी
इसके बाद भी जब थोड़ा बहुत रोमांच बचा हुआ था कमिंस के खिलाफ एक अपील होती है, वो बच जाती है अंपायर्स कॉल, लेकिन वो तीन विकेट, अगर ये तीन विकेट यहाँ पर तेम्बा बाउमा की थोड़ी अच्छी कप्तानी, थोड़ी चतुर कप्तानी देखने को मिलती तो वह शायद हम बात कर रहे होते India versus South Africa final.
हम्म। हम्म। बिल्कुल, लेकिन लास्ट में आकर वो कहते हैं ना कि finishing things off in style, जैसे रवि शास्त्री जी कहते हैं, तो वो काम किया आज पैट कमिंस और मिचेल स्टार्क की इस जोड़ी ने। यानी कि अगर हम बल्लेबाजी देखें तो पैट कमिंस ने के बल्ले से वो चौका निकला और विनिंग शॉट पैट कमिंस जब कैप्टन फिनिश करता ना मैच तो अलग ही मजा आता, क्योंकि एम एस धोनी ने 2011 में फिनिश किया था छक्का लगाकर, आज देखिए चौका लगाकर पैट कमिंस ने फिनिश किया है।
एक अलग ही कॉन्फिडेंस रहता है।
तो पैट कमिंस की ये 14 रन की 29 बॉल्स में आए, दो चौके लगाए और दो ही चौके मिचेल स्टार्क ने लगाए। 16 गेंद सोलह बनाए अड़तीस गेंदों पर, यानी कि मिचेल स्टार्क चाहे बॉलिंग हो चाहे बैटिंग हो, ये बड़ा शानदार कैंपेयर है यार।
मिचेल स्टार्क बॉलिंग बैटिंग दोनों मैचों में तो कह रहा हूं ना, वो क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया से बात करने वाले हैं कि मेरे को ऑलराउंडर का तमगा दे दीजिए, मैं अब सिर्फ बॉलर नहीं हूं, मैं कप्तान हूं, मैं ऑलराउंडर हूं और मैं मैच फिनिशर भी हूं।
जी। जी। हाँ। जी। बिल्कुल मैच फिनिशर भी हूं, लेकिन अब <coughs> यहां से ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया, अखिल थोड़े से अगर वहां पर चर्चा की जाए तो ऑस्ट्रेलिया हमारे साथ मुकाबला करेगी, लेकिन इंडिया जीत लेगा यार ऑस्ट्रेलिया से लड़ाई, या फिर मुश्किल है?
फाइनल को लेके मैं कुछ नहीं बोल सकता अभी।
हम्म।
<laughs> फाइनल अपने आप में प्रेशर होता है, प्रेशर इंडिया पे भी रहेगा, ऑस्ट्रेलिया पे भी रहेगा और प्रेशर हम जैसे फैंस के ऊपर भी रहेगा, क्योंकि हम तो चाहते हैं इंडिया को ही जीतते देखना, लेकिन ऑस्ट्रेलिया वो है ना डरा देता है यार।
बिल्कुल। डरा देता है बिल्कुल।
ऑस्ट्रेलिया कई बार ऐसा कुछ कर देता है धमाल कि कभी बल्लेबाज चल जाते हैं, गेंदबाज चल जाता है, और ये पूरी पांच बार की वर्ल्ड चैंपियन है, नौवीं बार वर्ल्ड कप फाइनल खेल रही है और जिस टीम का इतिहास इतना पुराना रहा हो, इतना शानदार रहा हो, डर लगता है, आपको डर लगता है।
हम्म। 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 बिल्कुल डर लगता है। और वर्ल्ड कप में अब ऑस्ट्रेलिया धमाकेदार एंट्री के साथ पहुंच गया फाइनल में, जहां पर टीम इंडिया से उनका मुकाबला होगा और 19 नवंबर को यह मुकाबला खेला जाएगा अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में। बड़ा मैच, बड़ा मैदान, फिर होगा घमासान, क्योंकि एक तरफ ऑस्ट्रेलिया जो पांच बार की वर्ल्ड चैंपियन है और दूसरी बार टीम इंडिया।
पांच बार की वर्ल्ड चैंपियन है, नौवीं बार फाइनल में पहुंची है, दूसरी तरफ टीम इंडिया।
बिल्कुल तो हम्म जी बिल्कुल।
बिल्कुल आप जारी रखें।
और देखिए क्योंकि यहां से अब ऑस्ट्रेलिया की टीम भी बड़ा दमखम के साथ आई है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया हालांकि इस वर्ल्ड कप में अगर आप देखें तो स्टार्ट उतना अच्छा नहीं हुआ, इस मैच में भी थोड़ी सी फंसती हुई नजर आई थी, तो यानी कि ऑस्ट्रेलिया का भी जो हौसला डगमगाया हुआ है अभी। अखिल
हमने कल भी बात की थी इस बारे में, शायद हमने सुबह भी बात की थी कि ऑस्ट्रेलिया कहाँ ये मैच हार सकता है।
जी। हम्म।
हमने कहा था कि इसका टॉप ऑर्डर जो टीम का है बिल्कुल भी लय में नहीं है, एक अकेले वार्नर है जो लड़ाई लड़ते हुए नजर आते हैं।
हम्म।
स्टीव स्मिथ खामोश है, बल्ला बिल्कुल खामोश है। लाबुशेन कुछ पारियां खेली, बड़ी पारी नहीं खेल पाए। ट्रेविस हेड कमबैक पे हंड्रेड था, लेकिन उसके बाद कुछ फीके रहे। आज ट्रेविस हेड का बल्ला भी बोल गया है, तो एक जो माइनस पॉइंट था या फिर कमजोरी थी उसको ऑस्ट्रेलिया ने आज फिल कर लिया है, टिक कर लिया है वो बॉक्स।
बिल्कुल। और वैसे अगर हम वर्ल्ड कप में आमने सामने की बात करें ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया, तो तेरह मैच हुए हैं जिसमें से आठ बार बाजी ऑस्ट्रेलिया ने मारी है और पांच बार टीम इंडिया ने मारी है। लेकिन ये जो मैच था इस मैच में ऑस्ट्रेलिया तीन विकेट से जीता है और इस मैच में कई हीरो भी रहे होंगे। तो एक नजर डालते हैं, हमारा खास सेगमेंट है Okinawa effective player of the match आज के कौन है, तो आइए आपको वो भी दिखाते हैं। तो उसमें तो कोई डाउट होना नहीं चाहिए क्योंकि जो स्कोर पहुंचा है यहां तक उस स्कोर में सबसे बड़ा अगर रोल प्ले किया है तो वो है डेविड मिलर। आपको ये भी लगता है?
बड़ी बड़े बिल्कुल बड़ी शानदार पारी उन्होंने खेली, साउथ अफ्रीका को एक सम्मानजनक स्कोर तक लेके गए, लड़ाई लड़ते हुए नजर आए और 101 रन मोनू ऐसी सिचुएशन में आके उन्होंने रन बनाए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट थे।
हम्म जी
और आपकी स्क्रीन पर आप देख भी सकते हैं Okinawa effective player of the match David Miller, 116 गेंदे 101 रन, लगभग 88 का स्ट्राइक रेट, चौके निकले इनके बल्ले से आठ और छक्के निकले पांच, लंबे लंबे गगनचुंबी छक्के लगाए और यह बनते हैं हमारे Okinawa effective player of the match.
बिल्कुल।
छठा वनडे शतक रहा, लेकिन अफसोस मना रहे होंगे क्योंकि टीम को जीत ना दिला सका है शतक।
जीत नहीं दिला सका, लेकिन इस बल्लेबाज की तारीफ इसलिए बनती है कि जहां पर विकेट थोड़ा स्लो था, लो बाउंस था, लेकिन उसके ऊपर भी इस खिलाड़ी ने वो जज्बा दिखाया, वो साहस दिखाया।
और अपने रोल के अनुरूप, अपने रोल के अनुरूप बल्लेबाजी की,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, और सारी क्लीन हिट्स थी अखिल, इन्होंने ज्यादा मौके नहीं दिए गेंदबाजों को।
क्लीन हिट।
तारीफ तो बनती है, भले ही ये टीम हारी हो, लेकिन डेविड मिलर ने अपना काम कर दिया था। लेकिन वही फिर चोक करने वाली बीमारी, अब तक इस बीमारी का इलाज मिला नहीं है अखिल।
इस बीमारी का <laughs> ये लाइलाज बीमारी बनती जा रही है अफ्रीका के लिए और इनके ऊपर ये ठप्पा सूट भी करता है यार। आप पांच बार सेमीफाइनल में पहुंचे, पांचों के पांचों बार आप सेमीफाइनल मुकाबला हार जाते हैं।
हम्म
हमेशा बात होती है कि इंडिया और न्यूजीलैंड को चोकर्स क्यों नहीं कहा जाता।
जी
इंडिया भी जाके नॉकआउट मैच में हार जाता है, न्यूजीलैंड नॉकआउट मैचेस में हार जाता है, लेकिन वो सेमीफाइनल से फाइनल तो खेलते हैं।
हम्म जी
अफ्रीका तो फाइनल ही नहीं खेल पाता, तो उनके ऊपर चोकर्स का जो ठप्पा है ना एकदम सेट है, बढ़िया लगता है।
बिल्कुल। हम्म सेट है, लेकिन हमारा भी एक सेगमेंट सेट है, उसका नाम है colourful moment of the day. आज के कौन कौन से ओकिनावा के देखिए, हर जो स्कूटी है ना कई सारे रंगों में आती है, किसी का येलो होगा, किसी का ब्लू होगा। हालांकि मैंने तो आज येलो ही चूज किया है क्योंकि ऑस्ट्रेलिया जीता है, तो कहते हैं ना गंगाराम का गंगाराम और जमुना दस का जमुना दस। तो मेरा तो ये है कि जो टीम जीतेगी उसके साथ चला जाता हूँ।
आज भी स्कूटी से ही आए हैं आप, आज भी येलो वाली स्कूटी से ही आए हैं।
तो मेरा तो यार मैं येलो वाली स्कूटी से आया हूं, लेकिन ग्रीन वाली मुझे दिखाई दे रही थी, लेकिन ग्रीन वाली ने ना, वो कहते हैं ना उसका जो रेस वाला बटन है ना वो बंद हो जाता है सेमीफाइनल में आकर।
देख लीजिए, ये बड़े लोग हैं जिनके पास अलग अलग ओकिनावा की अलग अलग स्कूटीज भी हैं, अलग अलग कलर रंगों में।
ये यार क्या करें अब जी यार, मैंने सारे कलर्स ले रखे हैं इस वर्ल्ड कप में, क्योंकि जैसी कोई टीम जीतती है उसके साथ चला जाता हूं मैं।
आप भी लीजिए।
तो एक बार नजर डालते हैं Okinawa colourful moment of the day, क्योंकि ये Highlights आपको दिखाई देती है पूरे मैच का हालचाल, और इसमें बहुत सारी चीजें आपको नजर आएंगी, चाहे वो टेम्बा बावुमा का चेहरा या फिर वो मैदान की वो हलचल पूरी। अखिल बताइए आप colourful moment of the day में आज क्या क्या खास?
बिल्कुल जो भी कुछ होगा अभी बस आपके स्क्रीन पर जल्दी चलने वाला है।
बिल्कुल हम्म उसमें खास तो डेविड मिलर था जी
कलरफुल जो हमारे मोमेंट्स हैं देख लीजिए। अफ्रीकी फैंस, अफ्रीकी फैंस आए और ये जब बारिश आ गई थी तो कवर्स को लेकर आते हुए, और डेविड मिलर, बड़ी शानदार पारी मोनू,
बिल्कुल हम्म बिल्कुल, डेविड मिलर की बड़ी शानदार पारी और अफ्रीका के फैंस एक बार निराशा ही हाथ लगी।
बहुत क्या आपने
और ग्राउंड्समैन की भी तारीफ करनी पड़ेगी क्योंकि बारिश आई और फिर जल्द मैच स्टार्ट करवा दिया, उतना समय लगा नहीं। तो और पूरे वर्ल्ड कप में हमने देखने को मिला है कि अखिल तारीफ बनती ग्राउंड्समैन की भी यार, क्योंकि बहुत अच्छा काम करते हैं। जैसी बारिश आई तुरंत तुरंत लेकर आ जाते हैं यार।
तुरंत आ जाते हैं, ये तारीफ बनती है, बिल्कुल बनती है, लेकिन तारीफ डेविड मिलर की भी बनती है, अफ्रीकी फैंस की भी बनती है कि वो अपनी टीम को सपोर्ट करने आए। कुछ लोग साउथ अफ्रीका से भी आए हुए थे, आपने स्टेडियम में देखा होगा, खचाखच स्टेडियम भरा हुआ था, इंडियन टीम नहीं खेल रही थी, उसके बावजूद भी अपनी टीम को सपोर्ट करने पहुंचे थे, ऑस्ट्रेलियन पहुंचे, अफ्रीकन पहुंचे, लेकिन थोड़े डिसअपॉइंट रहे होंगे आज साउथ अफ्रीकन फैंस क्योंकि उनकी टीम को एक बार फिर से सेमीफाइनल में हार मिली है।
बिल्कुल हार मिली है और करारी हार मिली है, क्योंकि देखिए सबको उम्मीदें थी कि साउथ अफ्रीका चौंका सकता है, क्योंकि साउथ अफ्रीका ने याद होगा लीग स्टेज मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया को हराया था, अखिल 134 रनों से हराया था उस मुकाबले के बाद तो, क्योंकि यहाँ का इनका टॉप ऑर्डर भी सेट था, वहां से डुसेन के रन आए थे, Quinton de Kock highest run getter थे, नीचे से जी हम्म
एक रन से। और और जब टॉस जीता था ना, हम ये भी कह रहे थे कि यार टॉस जीत लिया है, अब आप 60-40 परसेंट अब हो गया है, क्योंकि साउथ अफ्रीका टॉस जीत के बैटिंग कर रहे हैं तो आपको लगता है आप रिलैक्स हैं, आप एक कंफर्ट जोन में जा चुके हैं, आपको चेज नहीं करना है, आप यहाँ मैच जीत सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म बिल जी
लेकिन कप्तान शून्य पर निकल गए, क्विंटन डिकॉक तीन रन बनाकर निकल गए, रासी वेंदर डूसेन आज चलना था, जहां बड़ा मैच था वहां पर चलना था, वहां पर कोई नहीं चला, 24 पे चार था, वहीं साउथ अफ्रीका मैच हार चुका था।
हार चुका था, लेकिन फिर भी उम्मीद तो थी इस मुकाबले में, क्योंकि जब हेनरी क्लासे ने 47 बनाए उस तरफ से डेविड मिलर, वो पार्टनरशिप अच्छी थी, वो पनपी थी, वो मैच में ले आई थी वापस, लेकिन फिर वो जो विकेट गिरते हैं ना, फिर वो सिलसिला जारी रहा।
वो ये मोनू आपको कम से कम 240 250 रन बनाने थे, 250 इस विकेट पे विनिंग टोटल होता।
जी बिल्कुल बनाने थे, फीलिंग टोटल होता, लेकिन फिर भी हम इस मुकाबले के बारे में क्या क्या वीक लिंक्स रहे हैं, साउथ अफ्रीका की हार के कारण क्या रहे हैं, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले एक स्टार खिलाड़ी की बात कर लेते हैं, उसका जो हमारा खास सेगमेंट है, जैसे प्रिंगल रखता है अपना ख्याल, ऐसे ही इस खिलाड़ी ने अपनी पूरी टीम का ख्याल रखा है। तो Pringle man of the match कौन है, एक बार वो भी देख लेते हैं यार, और उसमें तो कोई शंका और होनी भी नहीं चाहिए क्योंकि captain leading from the front, तो अब आप समझ ही गए होंगे कौन है, पैट कमिंस,
नहीं, मुझे भी मुझे लगता है हेजलवुड होने वाले।
हेजलवुड।
हाँ जी,
चलिए हेजलवुड को दे देते हैं अगर आपने हेजलवुड किया तो, क्योंकि हेजलवुड का हेजलवुड का जो स्पेल था वो बड़ा खास था, क्योंकि आठ ओवर डाले थे उन्होंने, तीन मैडन, देखिए सेमीफाइनल मुकाबले में आठ ओवर तीन मैडन, सिर्फ बारह रन और दो विकेट।
मुझे लगता है ऐसा। दो विकेट, वेंदर डुसेन को आउट किया, क्विंटन डिकॉक को आउट किया जो तीन शतक लगा चुके थे।
जी हम्म
कमाल की गेंदबाजी, आठ ओवर बारह रन दो विकेट, डेढ़ का इकॉनमी रेट, बस कमाल की फॉर्म इनकी थी।
हम्म
फाइनल में ना चलें, हालांकि दस मैचों में अब तक चौदह विकेट ले चुके हैं वर्ल्ड कप के। हमेशा अंडररेटेड बॉलर रहते हैं क्योंकि हमेशा तारीफ जो होती है, वाहवाही जो होती है, वो स्टार्क और कमिंस बटोर कर ले जाते हैं।
हम्म हम्म
हेजलवुड थोड़ा पीछे रह जाते हैं। और मोनू अभी तक मैं समझ नहीं पाया हूँ, वर्ल्ड कप एक ही मैच बचा है वर्ल्ड कप का, ऑस्ट्रेलिया के लिए उन्होंने हर मैच खेला है वर्ल्ड कप का इस सीजन में। एक पाकिस्तान वाला मैच था जहां पे उन्होंने दस ओवर का पूरा स्पेल डाला, बाकी कमिंस इनके ओवर क्यों बचा के रखते हैं, नौ ओवर, आठ ओवर, सात ओवर, आज भी आप देख लीजिए आठ ओवर, और बयालीसवें ओवर के बाद तो इनको बॉलिंग ही नहीं मिली।
बिल्कुल
चाहिए था अगर ये दो ओवर अपने और डाल लेते पूरे दस ओवर।
बिल्कुल।